नमस्कार दोस्तों, ssveducation में आपका स्वागत है। दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम ने फाइव जी ट्रायल के लिए मंजूरी दे दी है और इसमें शामिल रहेंगे चार टेलीकॉम प्लेयर। उसमें नाम है Reliance Industries, Airtel and Vodafone Idea, इसके साथ साथ M T N L. तो ये चार company five G trial India में कंडक्ट करेंगी और ये, ये ट्रायल में वो चाइनीज़ वेंडर को यूज़ नहीं करेंगे, यानी चाइनीज़ इक्विपमेंट को यूज़ नहीं करेंगे, ये गवर्नमेंट का कंडीशंस है। तो पहले Airtel और वोडाफोन ने हवाई की इक्विपमेंट बाय करने के लिए एप्लीकेशन दी थी, लेकिन हवाई के इक्विपमेंट के साथ ट्रायल के लिए एप्लीकेशन दी थी, लेकिन बाद में उन्होंने चेंज कर दी। तो दोस्तों, इस न्यूज़ के साथ टेलीकॉम सेक्टर के प्लेयर जो भी प्लेयर्स है उसमें एक अच्छा खासा रनअप आने का चांसेस यहाँ से दिखता है। तो उसमें शामिल है रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज का शेयर ऑलरेडी अंडर परफॉर्म कर रहा है और पिछले दो दिन से इसने थोड़ा मूवमेंट करने का कोशिश किया। आज के दिन देखेंगे तो फ्लैट मूवमेंट है और पॉइंट टू सिक्स परसेंट के साथ फोर पॉइंट नाइन रुपीज़ में अप में ये क्लोज हुआ है। इसके साथ साथ Airtel की बात करेंगे तो Airtel one point three seven percent के साथ आज क्लोज दिया है फाइव सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर। और वोडाफोन आइडिया की बात की जाए तो वोडाफोन आइडिया भी फ्लैट बंद हुआ है। तो वोडाफोन आइडिया भी स्ट्रगल कर रहा है और यहाँ पे ये फाइव जी इनको लाइफलाइन दे सकता है इनके पास, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी डॉट ने कहा है कि आप जो आपका एग्जिस्टिंग स्पेक्ट्रम है उसको भी यूज़ कर सकते हैं फाइव जी ट्रायल के लिए। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है इनके पास। M T N L four point three six percent के साथ आज बंद हुआ है। तो ये टेलीकॉम सेक्टर के प्लेयर में काफ़ी अच्छी खासी मूवमेंट आने वाले कुछ समय में देखने को मिल सकती है। तो आप इसमें नज़र रख सकते हैं। उसमें रिलायंस jio का I P O एक बड़ा ट्रिगर हो सकता है आने वाले समय में। तो ये आप न्यूज़ पढ़ सकते हैं यहाँ पे, Reliance Jio, Bharti Airtel and Vodafone Idea, साथ साथ M T N L, ये पांच लोगों के एप्लीकेशन को अप्रूव किया है फाइव जी ट्रायल के लिए और उसमें क्लियरली ये मेंशन किया है कि चाइनीज़ टेक्नोलॉजी को यूज़ नहीं करना है। तो इसमें फिर जो प्लेयर्स रहेंगे जिसके इक्विपमेंट फाइव जी के लिए अप्रूव किया है उसमें है Ericsson, Nokia, Samsung, C dot और रिलायंस jio अपना इंडिजिनियस टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है तो उसका वो टेक्नोलॉजी वो अडॉप्ट करेगा। ये लास्ट पहले भी न्यूज़ आई, आई थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो Vodafone Idea, M T N L इन्होंने एप्लीकेशन दिए थे, इनके एप्लीकेशन अप्रूव हुए हैं। और इनिशियली जैसा हमने बात की थी तो हवाई के साथ वोडाफोन आइडिया और भारतीय Airtel ने टेक्नोलॉजी यूजिंग यूज़ करने का प्रपोजल बनाया था, लेकिन बाद में उन्होंने चेंज किया। तो ये एक पॉजिटिव ट्रिगर है दोस्तों और न्यूज़ है। वोडाफोन आइडिया का स्टॉक हम चार्ट देखते हैं, टेक्निकल चार्ट है, ये डेली चार्ट है आपके सामने जो प्रस्तुत है दोस्तों। और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि वोडाफोन आइडिया एक फॉलिंग वेज में ट्रेड कर रहा है और ये यहाँ पे देख सकते हैं अपर साइड वाला लाइन ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा है और ये लोअर साइड वाला लाइन जो दिख रहा है ये सपोर्ट का काम कर रहा है। यहाँ पे हर जगह ये सपोर्ट ले रहा है, ये सपोर्ट जोन है और इधर यहाँ पे जाके रेजिस्टेंस ले रहा है, तो ये रेजिस्टेंस लाइन है। तो वोडाफोन आइडिया के चार्ट में यहाँ पे स्ट्रक्चरल चेंजेस दिख रहे हैं और यहाँ पे प्राइस मूवमेंट एक प्राइस और यहाँ पे indication R S R S I में डाइवर्जेंस दिख रहा है और इस लाइन को ब्रेकआउट देने से वापस से ऊपर का मूवमेंट करने का चांसेस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है वोडाफोन आइडिया में। तो वोडाफोन आइडिया आप <coughs> एक स्टॉक है आपके लिए अच्छा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी, रिस्की स्टॉक है दोस्तों, तो थोड़ा उसको आप सोच समझ के निवेश कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास दूसरा स्टॉक है जिसका नाम है भारती Airtel. सो Airtel का चार्ट आपके सामने है दोस्तों और यहाँ पे आप देखेंगे तो Airtel भी एक रेंज में काफ़ी दिन कंसोलिडेट कर रहा था और वो रेंज से अभी बाहर निकला है और ये रेंज से बाहर निकलने के बाद एक पॉसिबिलिटी है यहाँ पे अपर साइड मूवमेंट यहाँ पे भारतीय Airtel में भी आपको देखने को मिलेगा। और पहला रेजिस्टेंस आपको सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से लेके six hundred six hundred twenty five के आसपास आपको रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है भारतीय Airtel में। उसके पहले सिक्स हंड्रेड एक लेवल है, तो अगर भारतीय Airtel ये लेवल अगर क्रॉस कर देता है तो भारतीय Airtel में एक अच्छा खासा रनअप आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ हम लोग अभी रिलायंस का भी चार्ट देखते हैं। रिलायंस भी काफ़ी लंबे समय से अंडर परफॉर्म कर रहा है, तो उसका चार्ट भी हम देखते हैं। अब दोस्तों आपके सामने रिलायंस का चार्ट है और रिलायंस आप देख सकते हैं तो यहाँ पे अभी twenty two hundred double two zero six एक रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है और यहाँ पे एटीन एटी एटीन एटी एक सपोर्ट का जोन बना हुआ है। स्टॉक यहाँ पे आता है और बाउंस बैक करता है। यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे गया था और यहाँ पे अठारह सौ के आसपास सपोर्ट था, तो ये दो बार यहाँ पे ब्रेक किया था, लेकिन मैक्सिमम पॉइंट टचेस यहाँ पे दिख रहा है इसको, तो ये एक रेजिस्टेंस है यहाँ पे, सॉरी सपोर्ट है और ऊपर में रेजिस्टेंस है ट्वेंटी टू हंड्रेड के आसपास।
अब दोस्तों यहाँ पे जो रिलायंस के रिजल्ट्स के बाद भी एक डिप आया था और अभी फाइव जी न्यूज़ और आगे की जो संभावना देखते हुए रिलायंस एटीन एटी के सपोर्ट के साथ यहाँ से ऊपर का मूवमेंट ले सकता है और पहला रेजिस्टेंस फेस करता है ट्वेंटी टू हंड्रेड के आसपास आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। तो रिलायंस एक अच्छा ट्रेड सेटअप बन सकता है आपके लिए और अगर ट्वेंटी टू हंड्रेड को क्रॉस करेगा तो और ऊपर के लेवल आपको देखने को मिलेंगे। तो ये हो गया रिलायंस दोस्तों। तो ये टेलीकॉम प्लेयर में आपको नज़र बनाए रखनी है, ये अच्छा रिटर्न्स आपको यहाँ पे दे सकते हैं दोस्तों। दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही में बेल आइकन को जरूर दबाइए दोस्तों, ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपके तक पहुंच सके दोस्तों। और डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक दिया गया है एंजल ब्रोकिंग, तो एंजल ब्रोकिंग के साथ साथ बाकी भी अपस्टॉक्स का लिंक है, फाइव पैसा का लिंक है, जीरोधा का लिंक है, तो आप किसी भी अपने चॉइस के ब्रोकर के साथ अकाउंट ओपन कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।